कांग्रेस और बीजेपी के बीच तनातनी राजस्थान जयपुर के नगर निगम कार्यालय तक पहुँच गई है। जयपुर ग्रेटर नगर निगम की महापौर सौम्या गुर्जर और कमिश्नर के बीच कचरा उठाने वाली कंपनी को लेकर हुए विवाद में सरकार रविवार देर रात शहरी सरकार का तख्ता पलट करने के मोड़ में आ गई। राज्य सरकार ने मेयर समेत दो कमेटियों के चेयरमैन और एक पार्षद को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया। राजस्थान में पहली बार किसी निर्वाचित मेयर को निलंबित किया गया है। दरअसल तीन जून को मेयर सौम्या गुर्जर ने कमिश्नर यज्ञ मित्र देव को पत्रावली भेजी कि बीवीजी कंपनी हड़ताल पर जा रही है। जनहित के कार्य को रोककर कंपनी द्वारा अनावश्यक रूप से नगर निगम पर दबाव बनाया जा रहा है। अगले ही दिन कंपनी को पेमेंट करने समेत अन्य मुद्दों पर हुई बैठक में मेयर ने कमिश्नर पर गंभीर आरोप लगाए। मेयर का आरोप है कि कमिश्नर कंपनी के साथ मिलकर जेबें भरने में लगे हैं। बैठक में विवाद इतना बढ़ गया कि कमिश्नर मीटिंग छोड़कर चले गए। शुक्रवार देर रात कमिश्नर ने ज्योति नगर थाने में मेयर के खिलाफ अभद्र भाषा बोलने और पार्षद पारस जैन समेत कुछ पार्षदों पर मारपीट करने के आरोप लगाए। यूडीएच मिनिस्टर शांति धारीवाल ने डीएलबी में पदस्थापित आरएएस अधिकारी रेणु खंडेलवाल को पूरे मामले की जांच सौंपी। इस बीच कमिश्नर ने मेयर की सुरक्षा में लगे चारों होमगार्ड हटवा दिए। रेणु खंडेलवाल की जांच के आधार पर रविवार देर रात साढ़े ग्यारह बजे आदेश जारी कर चारों को सस्पेंड कर दिया गया। डीएलबी ने राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 की धारा उनतालीस छह के तहत तुरंत प्रभाव से मेयर और तीन अन्य पार्षदों के निलंबन और पद से हटाने के आदेश जारी कर दिए। मेयर सौम्या गुर्जर के अलावा दो चेयरमैन अजय सिंह चौहान व वार्ड नंबर बहत्तर के पार्षद पारस जैन और वार्ड नंबर 103 के पार्षद शंकर शर्मा को निलंबित कर दिया गया। अब धारा उनतालीस तीन के तहत न्यायाधीश रैंक के किसी न्यायिक अधिकारी से जांच कराई जाएगी। महापौर को हटाने से पहले उन्हें सुनवाई और स्पष्टीकरण देने का पूरा अवसर दिया जाएगा। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया ने कहा कि यह निलंबन प्रदेश सरकार के पतन का कारण बनेगा। सौम्या गुर्जर ने कहा कि सरकार अपनी हठधर्मिता के चलते जबरन उन पर दोष मढ़ रही है। निगम में बीजेपी बहुमत में है, इसके बावजूद कांग्रेस की सरकार काम करने नहीं देना चाहती।